कोई फिल्म के प्रोशन पर आप में गेरी तो फिर वाइस नहीं दौरान बात्चीच चली से कि काजल आप मन फ्लीज चलो करके वह बीच मोर पापा जी के बहुत ज्यादा तवित खराब रही से आशिस गंदीर सर रवीब भाईया अकास सोनी जी अव दीएस पी सर चारों के बहुत कन्वेंस करें के बाद मैं गेहाँ फिर भी मैं मतलब पापा के तब्यत खराब है नहीं जाओ करके और पापा के बीरी इसकी मुलक आजल बेटी होस्पीटल लेके जाही तो फिर जब तर्मन पापा से थोड़ा रिक्वेश्ट कर इसकी जान दो करके तो पापा के मन मिलके प्रमोशन निकर तो प्रोडूशर जिंदा नहीं रिजाएट सी बात है तो प्रोडूशर लब अचाना भी जरूरी है मुर्थ होड़े से करवजे से भी गया हूं अब एक रीजन नहीं जाके देखना है इसके नक्स्लाइट कैसे होते नक्सली एरिया कैसे होते तो मै मैं बहुत जादा एक्साइटेद हैं वहां के लोग से मिले बर वहां के संस्क्रीटी देखे बर मोला अब जब तक मैं अध्दूलहन प्या की मैं भी बहुत अच्छा है नो डाउट लेकिन वहां के मन जर्रस से जादा अच्छा है बतलब एक्दम भोला भाला है बोल सकता ह कि यहां मन कई जाब हो तो चाय पानी पर पूछी हो मन इतना एक्साइटेज ही थे कि खाना खाओ रहना वेहना सब के वह वस्ता इतना तूरन-तूरन कर देते मतलब दिल बहुत बड़े होकर मन के बहुत ही अच्छा लग इस मुलमा घुम के इसने हिरो इन मनला का सला दू प्रमोशन वर नहीं जाओ है बस मैं यहीं बोलू हूं कि अभी इंडरेश्टी एक लेवल अप हो है और अभी हम यूवा मन आये हैं और बाकी चन भी जो बढ़ावा थे तो बस प्रोडूसर ला सपोर्ट करो ताकि उमन अच्छा अच्छा फिल्म बनाया और लोगों तक प कि प्रमोशन वाली बात मैं बस जब हिल्म रिलीज करते तो ना वनजारी मंदिर में पुजा करते ना तो वह बहीं इन्वाइट रही हो कर मनके साथ 2-3 जगा भी मैं प्रमोशन में गे रहा हूं आवन अन्नी खेटी नहीं आईरी से लेकिन मैं गे रहे हूं तो जरूरी नहीं कि मैं सिपनावा भीहान के प्रमोशन कर रहा था हूं मैं बाकी फिल्म के भी प्रमोशन कर था हूं उपर मैं इसके साथ भी मैं प्रमोशन